Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 16 मार्च 2020 के Current Affairs की हम बात करते हैं। यह हमारा इस मंथ का 11वां डोज है। साथियों, Daily Current Affairs के लिए यदि आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। इसके साथ ही साथ यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ आप अनअकैडमी ऐप पर Vivek Kumar के नाम से सर्च कीजिए और ये फोटो देख पर कर भी आप फॉलो कर सकते हैं। हमारा यह Current Affairs MCQ multiple choice questions में, साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं। हर क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रत्येक क्वेश्चन कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लेकर है, जो कि आपकी भविष्य में आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हमारा चैनल को Subscribe कर लीजिए। Subscribe नहीं किया तो पहले सबसे पहले Subscribe कीजिए और वीडियो देखिए, वीडियो कंप्लीट देखिए, पूरा वीडियो देखिए। आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। जीएसटी परिषद ने मोबाइल फोन पर GST, goods and services tax, वस्तु एवं सेवा कर को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? ऑप्शन ए पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी बारह प्रतिशत, ऑप्शन सी अट्ठारह प्रतिशत, ऑप्शन डी अट्ठाईस प्रतिशत। साथियों, जीएसटी परिषद ने जीएसटी यानी कि मोबाइल फोन पर GST, goods and services tax बढ़ा दिया है। यह सर्विसेज टैक्स जो था पहले बारह परसेंट था, अब इसे बढ़ाकर अट्ठारह परसेंट कर दिया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अट्ठारह परसेंट। जीएसटी जो परिषद है उसकी बैठक नई दिल्ली में आयोजित हुई थी और जो ये जीएसटी परिषद की बैठक थी इसकी अध्यक्षता वर्तमान में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की थी। इसके अलावा इस जीएसटी परिषद की बैठक में हवाई जहाज के जो फ्यूल्स हैं उन पर टैक्स कम कर दिया गया है, जो पहले टैक्स लगता था उसको कम कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या टू, कैबिनेट ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता यानी कि डीए में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दी है? ऑप्शन ए तीन प्रतिशत, ऑप्शन बी चार प्रतिशत, ऑप्शन सी पाँच प्रतिशत और ऑप्शन डी छह प्रतिशत।
वर्तमान में अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने जो केंद्र के कर्मचारी और पेंशन भोगी है, जो रिटायर हो चुके हैं और जिनको पेंशन मिल रही है, उनका महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी की है। और ये महंगाई भत्ते में जो बढ़ोतरी की है वो चार परसेंट की है और अब महंगाई भत्ता बढ़कर कितना हो गया, बाईस परसेंट। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चार प्रतिशत। हर छः महीने में, यानी कि प्रत्येक छः महीने में केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़ता है, जो अतिरिक्त आय देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, किस खनिज के खनन का व्यवसायीकरण करने के लिए राज्यसभा ने खनिज कानून संशोधन बिल 2020 पारित किया है? ऑप्शन ए चांदी, ऑप्शन बी सोना, ऑप्शन सी हीरा, ऑप्शन डी कोयला। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कोयला के खनन का व्यवसायीकरण करने के लिए राज्यसभा ने खनिज कानून संशोधन बिल 2020 पारित किया है। यह जो बिल है इसके द्वारा, इस बिल के द्वारा खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन और कोल खदान विशेष प्रावधान अधिनियम 2015 में संशोधन किया गया है। यानी कि खान और खनिज अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन में बना था और कोल खदान अधिनियम 2015 में बना था। इन दोनों का संशोधन करके एक नया बिल पारित किया गया है, खनिज कानून संशोधन बिल 2020। और ये किस खनिज के व्यवसायीकरण करने के लिए किया गया है? कोयला खनिज के। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, किस राज्य पर केंद्र सरकार द्वारा छठे अंतर्राष्ट्रीय सॉरी किस स्थान पर केंद्र सरकार द्वारा छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रमुख राष्ट्रीय आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए लेह लद्दाख में, ऑप्शन बी श्रीनगर जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन सी शिमला हिमाचल प्रदेश में और ऑप्शन डी चंडीगढ़ पंजाब में। दोस्तों, प्रत्येक वर्ष 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया जाता है। इस बार का विश्व योग दिवस 21 जून 2020 को मनाया जाएगा और यह छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस होगा। इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रमुख कार्यक्रम लद्दाख की राजधानी लेह में मनाया जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए लेह लद्दाख। साथियों, यह 2020 का प्रमुख राष्ट्रीय आयोजन जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का, यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मनाया जाएगा। और इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतनी ऊंचाई पर और इतने बर्फीले इलाके में योग दिवस का, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रमुख राष्ट्रीय कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पांच, निम्नलिखित में से किसे बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? Option A M S Tripathi, option B M K Meghwal, option C S S Deswal और ऑप्शन डी एन के सिंह। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी एस एस देसवाल को बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वर्तमान में एस एस देसवाल भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी में कार्यरत हैं। देसवाल उन्नीस सौ चौरासी बैच के हरियाणा कैडर के आईपीएस अफसर हैं और उन्हें यह स्थान, इन्हें अतिरिक्त प्रभार इस वजह से दिया गया है क्योंकि बीएसएफ के वर्तमान महानिदेशक विवेक, जिनका कि ट्रांसफ़र हो गया है, उन्हें वापस से मध्य प्रदेश कैडर में लगा दिया गया है। जहां से वो आए थे उन्हें वापस वहीं भेज दिया गया है, इसलिए अतिरिक्त प्रभार एस एस देसवाल को दिया गया है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, लास्ट डे संडे था तो संडे की वजह से इतनी न्यूज़ मिल नहीं पाई थी, तो आज हमारे छः क्वेश्चन हैं, बाकी दिन हम दस दस क्वेश्चन में चलेंगे। क्वेश्चन संख्या सिक्स, किस राज्य सरकार ने आवारा पशुओं को रखने वाले किसानों को प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Madhya Pradesh, option D Haryana. साथियों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश सरकार ने आवारा पशुओं के लिए एक कार्यक्रम आयोजित किया है, एक योजना प्रारंभ की है। वो योजना है मुख्यमंत्री निराश्रित गाय भागीदारी योजना। इसके तहत किसानों को आवारा पशु रखने पर नौ सौ रुपये प्रति माह की आर्थिक प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी। दोस्तों ये जो राशि का, प्रोत्साहन राशि का ऐलान किया है, इसका मुख्य कारण यह है कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने वर्ष उन्नीस वर्ष 2019 में अवैध पशुवध पर प्रतिबंध लगाया था। उसके एवज में जो किसान आवारा पशुओं को रखेगा उससे नौ सौ रुपये माही नौ सौ रुपये मासिक प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। तो साथियों ये था आज का हमारा Current Affairs GK, जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, सभी कंपटीशन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। साथियों यदि आपको हमारा वीडियोस पसंद आता है, अच्छा लगता है, तो प्लीज़ लाइक करें। जो भी कमेंट है, अच्छा कमेंट बुरा कमेंट, वो कमेंट करें, क्योंकि आपका प्रत्येक कमेंट हमें कुछ नया करने के लिए मजबूर कर देगा, नया करने के लिए प्रोत्साहित करेगा, साथ ही साथ मजबूर करेगा कि हम कुछ अपना अच्छा दें, कुछ पॉजिटिव करें, कुछ और नया कंटेंट डालें, कुछ और करें।
इसके अलावा यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ शेयर करें अपने साथियों के साथ और हमारे इस यूट्यूब चैनल UV Competitions को Subscribe जरूर करें। साथ ही साथ हमें अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। Thank you so much. धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।